Hello guys, welcome to Lights of Learning. हाल ही में Facebook द्वारा Relience Jio के नौ दशमलव नौ नौ परसेंट शेयर खरीदे गए हैं। तो आज की यह वीडियो इसी पर आधारित है। So guys let's start. Video शुरू करने से पहले हमें कुछ बेसिक जानकारी का होना आवश्यक है, जैसे कि Facebook ने पाँच दशमलव सात billion Dollar यानी तैंतालीस हज़ार पाँच सौ चौहत्तर करोड़ रुपीस में Relience Jio के नौ दशमलव नौ नौ परसेंट शेयर बाइंडिंग एग्रीमेंट के साथ खरीदे। यानी यह ऐसे शेयर नहीं थे जिसे आमतौर पर खरीदा अथवा बेचा जाए, बल्कि यह शेयर लंबे समय के लिए खरीदे गए हैं। और वर्तमान में जो Relience Jio की मार्केटल कैपिटल 4.63 लाख करोड़ Indian Rupees है। अब हम आते हैं अपने मुख्य Topic पर कि इस डील से Relience Jio को क्या फ़ायदा होगा। तो पहला फ़ायदा तो यही होगा कि इस डील से Relience Jio को इनकम होगी। 2010 में जब Relience Jio लॉन्च हुआ था, तब से रिलायंस इंडस्ट्रीज ने जियो में लगभग 4 लाख करोड़ रुपए इन्वेस्ट किए हैं, जिसमें से एक दशमलव पाँच तीन लाख करोड़ रुपीस केवल कर्ज के रूप में था। अगस्त 12, 2019 की बयालीसवीं वार्षिक जनरल मीटिंग में मुकेश अंबानी द्वारा कहा गया कि मार्च 31, 2021 तक रिलायंस इंडस्ट्री कर्ज मुक्त होगी। तो यह कदम इसी क्षेत्र बढ़ाया गया एक कदम माना जाए। सऊदी की तेल कंपनी अरामको के साथ डील इसी ओर बढ़ाया गया एक अन्य कदम है। इस डील से रिलायंस इंडस्ट्रीज को होने वाला दूसरा फायदा, रिलायंस इंडस्ट्री फ्लिपकार्ट या अमेजॉन की तरह एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म लॉन्च करना चाहती है। इसके लिए रिलायंस इंडस्ट्रीज ने एक ऐप भी बनाया है जिसका नाम है जियो मार्ट। जियो मार्ट के प्रमोशन के लिए Relience Jio एक पार्टनर की तलाश कर रही थी और यह तलाश Facebook पर आकर खत्म हुई। Facebook के इस समय लगभग 400 million WhatsApp user, 221 million Facebook user और लगभग 80 मिलियन इंस्टाग्राम यूजर हैं। Relience Jio इसी नेटवर्क का बेनिफिट उठाकर अपना जो ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है उसे लॉन्च कर बेनिफिट कमा सकती है। अब हम बात करते हैं रिलायंस इंडस्ट्रीज को इस डील से होने वाले तीसरे फायदे के बारे में।
31 मार्च 2021 तक यदि रिलायंस इंडस्ट्रीज कर्ज मुक्त हो जाती है तो यह मार्केट से कुछ कैपिटल बोरो करके 5G technology में इन्वेस्ट कर सकती है। 5G technology में इन्वेस्ट करने के बाद जियो की जो मार्केट कैपिटल है वो ग्रो करेगी और ग्रो करी हुई मार्केट कैपिटल जियो को लॉन्ग टर्म बेनिफिट देगी। अब हम बात करते हैं इस डील से होने वाले Facebook के फ़ायदे के बारे में। तो Facebook टिकटॉक की तरह एक short term video app launch करना चाहता है, जिसका नाम है लेसो। Relience Jio के 400 मिलियन सब्सक्राइबर बेसिस के आधार पर लेसो तुरंत ही फ़ेमस ऐप बन सकती है। अब हम बात करते हैं Facebook को होने वाले दूसरे बेनिफिट के बारे में। Facebook व्हाट्सएप के ज़रिए पेमेंट गेटवे तैयार करना चाहता है। इसके, इस क्षेत्र में आगे बढ़ते हुए Facebook द्वारा आरबीआई से भी कांटेक्ट किया गया, लेकिन आरबीआई ने केवल एक शर्त रखी कि इसके लिए Facebook को लोकल डाटा सेविंग करनी पड़ेगी। इसी क्षेत्र में आगे बढ़ते हुए Facebook Reliance Jio के साथ मिलकर लोकल डाटा सेविंग सेंटर का बना सकता है और व्हाट्सएप पर पेमेंट गेटवे तैयार कर सकता है। अब हम बात करते हैं कि इस डील से गवर्नमेंट को क्या फ़ायदा होगा। गवर्नमेंट डिजिटल इंडिया मूवमेंट को और अधिक मज़बूत बनाना चाहती है। व्हाट्सएप में पेमेंट गेटवे आने से यह और अधिक मज़बूत होगा। दूसरा बेनिफिट यह होगा कि रिटेल मार्केट में अधिकतर लेन देन कैश में होता है। व्हाट्सएप पर पेमेंट गेटवे आने से यह रिटेल मार्केट ऑर्गेनाइज होगा, जिससे गवर्नमेंट का टैक्स कलेक्शन और इंक्रीज करेगा। अब हम बात करते हैं कि इससे हमें क्या फ़ायदा हो सकता है। यदि गवर्नमेंट इस डील को अप्रूव्ड करती है तो इससे लोकल शॉपकीपर और लोकल रिटेलर बेनिफिट करेंगे। इसको हम इस उदाहरण के साथ समझ सकते हैं कि यदि किसी व्यक्ति की गाँव में एक शॉप है तो शॉप के लिए सामान खरीदने के लिए उसे शहर जाना पड़ेगा। शहर जाने के कारण उसका पैसा और समय दोनों बर्बाद होंगे। रिलायंस मार्ट के लॉन्च होने के बाद रिलायंस के सप्लाई चेन उसे वह सामान उसी के गाँव में डिलीवर करेगी। इससे शॉपकीपर का समय और पैसा दोनों बचेगा। दूसरा बेनिफिट हमारे फार्मर्स को हो सकता है। रिलायंस मार्ट के लॉन्च होने पर यह सामान सीधे फार्मर्स से खरीदेंगे, जिससे कि फार्मर्स को उनकी सब्जियों और फलों के एक अच्छे दाम मिल सकते हैं और क्वालिटी भी इंक्रीज करेगी। अब हम बात करते हैं इस डील से होने वाले लॉसेस के बारे में। एयरटेल, आइडिया, वोडाफोन पहले से ही एजीआर के कारण लॉसेस में चल रही हैं। Relience Jio के स्ट्रांग होने के बाद यह और भी लॉसेस में जा सकते हैं, जिससे टेलीकॉम इंडस्ट्रीज में डुओपोली या मोनोपोली क्रिएट हो सकती है, जिस कारण डाटा के प्राइस बढ़ सकते हैं, क्योंकि कंपनियों के मध्य कोई कंपटीशन ही नहीं होगा, जिस कारण डाटा के या कॉल के प्राइसेस बढ़ सकते हैं। यह था इस डील पर हमारा कंप्लीट एनालिसिस। ऐसे ही अन्य टॉपिक्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Jai Hind, धन्यवाद।